जय श्री कृष्णा दोस्तों, राधे राधे मेरे चैनल learning with siya में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम पाँच नंबर के ठाकुर जी के लिए आपको धोती और कुर्ता होली के लिए बहुत ही प्यारा सा अमेजिंग जो अभी तक आपने यूट्यूब पर नहीं देखा हुआ इस तरीके से बनाना सिखाएँगे। तो चलिए वीडियो बनाना स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, दोनों फैब्रिक मैंने ये सुपरनेट कोटा के लिए हैं। बहुत ही प्यारे फैब्रिक है ये। एक वाइट फैब्रिक लिया है, साथ ही एक येलो फैब्रिक लिया है। इसमें से सबसे पहले हम धोती बनाएँगे। धोती हमने देखिए कट कर ली है। धोती हम पाँच नंबर के ठाकुर जी के लिए बना रहे हैं तो ये पाँच बाई पाँच इंची की हमने ये दो पीस कट किए हैं, साथ ही अस्तर भी कट किया हुआ है। मैं आपके आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए पाँच इंची चौड़े, पाँच इंची लंबे, ये दो पीस हमने कट किया, साथ ही अस्तर भी कट किया है। और हमने साथ में दो पीस हमने ये देखिए दो इंची चौड़े और बीस इंची लंबे लिए हैं, दोनों पीस हमने इतने ही लिए हैं। तो ये भी दोनों पीस हमने कट कर लिए हैं। सबसे पहले क्या करेंगे, जो येलो पीस है ना, इनको हम तीन साइड से मोड़ेंगे, ऐसे एक साइड से, दूसरी साइड से और तीसरी साइड से। दोनों पीस को इस तरीके से तीन तीन साइड से मोड़ लेते हैं पहले। इसके बाद हम इस पर लेस लगाएँगे। इसके बाद में हम मोड़ने के बाद में ये पीस पर हम देखिए इस तरीके से लेस लगाएँगे, तो ये भी टक कर लेंगे। दोनों काम कर लेते हैं, मोड़ना है और लेस लगाना है। सिलाई लगाने के बाद में ऊपर से इसको लेस को टक कर लेते हैं। इस तरीके से ये कॉर्नर बनाते हुए इस लेस को तीनों साइड टक कर लेंगे। दोनों पट्टियों में हम प्लेट्स डाल करके एक फ्रिल जैसी तैयार कर लेंगे। इस तरीके से ये प्लेट्स डालेंगे और ये सिलाई लगा करके यहाँ पे एक फ्रिल जैसी तैयार कर लेते हैं दोनों में। इसमें भी ये जैसे हमने एक घेर तैयार किया है, सेम उसी तरीके से दूसरा घेर भी तैयार कर लेते हैं। ये देखिए दोनों घेर हमने तैयार कर लिए। अब क्या करना है, अब धोती बनाएँगे। ये जो वाइट पीस हमने अब कट किए हैं ना, इनको हम क्या करेंगे, चारों तरफ से ऐसे ही कच्चा लॉक करके और दो साइड ये दो कॉर्नर पे हम ये टिश्यू टेप लगा करके इसको लॉक कर देंगे। गोल्डन कलर का टिश्यू टेप लगा करके इसको लॉक करेंगे। ऐसे यहाँ भी यहाँ भी दोनों साइड इतना काम कर लेते हैं।
दोनों पीस पर हमने टिश्यू टेप लगा लिया। अब क्या करना है, इनमें हम प्लेट्स डालेंगे अलग अलग ये देखिए इस तरीके से ऐसे ये प्लेट्स डाली, फिर ये यहाँ वाले में ये वाला पार्ट हमने इतनी में इस तरीके से प्लेट्स डाली है, तो यहाँ वाले पार्ट में इसके अपोजिट प्लेट्स डालेंगे। ऐसे तीन तीन प्लेट्स डाल लेते हैं, इसमें भी और इसी तरीके से इसमें भी। ये देखिए धोती के हमारे दोनों साइड के पीस बन गए हैं। अब क्या करना है, अब हमने जो फ्रिल ये तैयार की हैं, इन फ्रिल्स को हम एक पीस के ऊपर इस तरीके से रखेंगे और इसको यहाँ से लेकर के यहाँ तक अटैच कर देंगे। यदि हमारे घेर में थोड़ी सी प्लेट्स ज़्यादा हैं तो इनको हम एडजस्ट करके इनके साथ में लगाएंगे। ऐसे ही इस वाले पीस में भी, तो दोनों पीस में इस तरीके से ये लगा करके तैयार कर लेते हैं। अब ये दोनों पीस को देखिए हमने ये घेर लगा लिया। इसके बाद इन दोनों पीस को इस तरीके से ओवरलैप करके रखेंगे लगभग दो इंची तक, और यहाँ से यहाँ तक ये सिलाई लगा देंगे। अब नीफा बना लेते हैं। नीफे के लिए हमने ये वाइट फैब्रिक लिया है, इसको वही डबल करेंगे और डबल करके यहाँ से यहाँ तक इसको टक कर लेंगे, अंदर डोरी डाल देंगे। ये देखिए बहुत ही प्यारी सी धोती बन गई। अब इसमें देखिए क्या करेंगे, पीछे हम पीछे से इसको इस तरीके से ओवरलैप रखेंगे। ओवरलैप रखने के बाद एक यहाँ पर टांका लगा देंगे ताकि ये हमारी धोती अलग-अलग टांगों में डिवाइड हो सके। तो चलिए अब इसकी चोली बना लेते हैं। तो चोली के लिए देखिए हमने इस सवा इंची चौड़ा फैब्रिक लिया है और ये सोलह इंची हमने लंबा लिया है। साथ ही अस्तर भी इसका हमने कट कर लिया है। अब करना क्या है हमें, अब इसमें दोनों साइड इसे टिश्यू टेप से हम लॉक करेंगे। ये दोनों साइड टिश्यू टेप लगा लिया। अब इस पट्टी के हम दो पीस करेंगे।
दो पीस करने के बाद एक साइड से हम इसे अंदर की साइड ऐसे करके फोल्ड करके मोड़ देंगे, ये वाली दोनों साइड, दोनों पीस को। और दूसरी साइड पे हम मोड़ करके ये वाली लेस लगा लेंगे किनारों पर, यहाँ पर भी, यहाँ पर भी। अब देखिए क्या करेंगे। अब थोड़ा सा डिफरेंट है हमारे चोली में ये। आ, इसको देखिए यहाँ से थोड़ा सा हम एक इंची करीब ऐसे ही छोड़ देंगे खुला, और यहाँ से लेकर के यहाँ तक हम इसको सिलाई थोड़ी सी लगाएँगे एक इंची करीब में। तो सिलाई लगाने के बाद हम क्या करेंगे, ये टिश्यू टेप लेंगे और टिश्यू टेप को यहाँ पर इसके साथ में ये अटैच कर देंगे बांधने के लिए लेते हुए। तो बांधने से पहले ये इसको टिश्यू टेप को लगाने से पहले हम नीचे से इसे एक इंची ऐसे ही ओपन छोड़ देंगे। देखिए ये हमारी चोली बन गई, उसको पहना करके दिखाएँगे ठाकुर जी को ये कैसे डिफरेंट लगेगी। अब इसकी का बना लेते हैं। हमने देखिए धोती भी नई स्टाइल की सिखाई है आपको, चोली भी नए स्टाइल की सिखाई है, तो पटका भी हम नए स्टाइल का ही कुछ आपको बताने वाले हैं। तो पटके के लिए देखिए येलो फैब्रिक लिया है मैंने और इसको लगभग मैंने 12 इंची के करीब चौड़ा लिया है, साढ़े ग्यारह इंची चौड़ा है ये, और साथ ही 16 इंची 17 इंची के करीब, साढ़े सोलह इंची ये सॉरी लंबा है। अब इसको क्या करेंगे, इसको सिर्फ हमें ऐसे करके तीनों साइड से सिलना है और पलटना है। पलटने से पहले थोड़ा सा हम बीच में से इसे खुला छोड़ देंगे ताकि उसमें से हम इसे पलट सकें। पलट देते हैं इसे, और पलट करके ये कॉर्नर बिल्कुल अच्छे तरीके से निकाल लेंगे। और ये जो यहाँ से खुला हुआ है इसको बंद कर देते हैं इस तरीके से ओवरलैप करके। अब इसके दोनों एंड्स पर हम लेस लगा लेंगे। ये लेस हम दोनों एंड्स पर लगा लेते हैं, यहाँ भी और यहाँ भी। ये लेस लगाने के बाद अब हम इसमें प्लेट्स डालेंगे। इस तरीके से ये प्लेट्स डाल लेते हैं और यहाँ से यहाँ तक ये हम सारी प्लेट्स इसमें डाल लेंगे। ये देखिए कितना प्यारा सा हमारा पटका दो मिनट में बन करके तैयार हो गया। इसमें ये देखिए हमने खूबसूरत सी पगड़ी भी बना ली है। पगड़ी हमारी बहुत ही प्यारी बनी है। देखिए इसमें हमने सिंपल बेस बना करके ये बूटी लगा दी है, कलगी लगा करके ये तीन बूटी हमने कैरी वारी लगा दी है और छोटी छोटी यहाँ पे बूटी लगा दी है। अब ठाकुर जी को पहना करके दिखाते हैं ड्रेस। ये सबसे पहले हम धोती पहनाएँगे इस ड्रेस में।
आप चाहें तो चोली भी पहना सकते हैं पहले, लेकिन चोली का डिज़ाइन कुछ इस तरीके का हमने डाला है कि वो ऊपर से ही अच्छी लगेगी। ये देखिए, ये हमारे जो फ्रिल है ना, वो ठाकुर जी के ऐसे विंग्स जैसे नज़र आ रहे हैं। देखिए, बहुत प्यारे लग रहे हैं, जैसे बटरफ्लाई बने हुए हों ठाकुर जी। चोली पहनाएँगे। ये चोली देखिए ऐसे लग रही है जैसे हम, हमारे ठाकुर जी ने पटका पहना हुआ है। ज्वेलरी हमारे ठाकुर जी की बहुत ही मैच कर रही है इस ड्रेस के साथ। दोस्तों, ये ज्वेलरी मेरे को किसी मेरे व्यूअर ने ही बना करके दी है, जो कि बहुत ही खूबसूरत बनी है।
तो देखा दोस्तों, कैसे लगी ड्रेस, कैसा लगा वीडियो? पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिए। आगे भी इस तरीके के ड्रेसेस आपको बनाना सिखाते रहेंगे। तब तक के लिए राधे राधे।